Hello students and learners, welcome to the Brainbox Tutorials. I am Priyanka and today we are going to start with a new chapter of mensuration. Chapter का नाम है surface area and volume of cylinder. ये बहुत सारे पार्ट है इसके, surface area and volume of अभी हम Cylinder करेंगे, उसके बाद Cone, Sphere, फिर इन सब का कॉम्बिनेशन एंड ऑल, ये सारी चीज़ें आएंगी, एक एक वीडियो में आएंगी। ये, अ, CBSE class 9 में है, जहाँ सेपरेटली करवाया गया Surface Area and Volume। देखो क्यूबॉइड क्यूब है, उसके बाद में Cylinder, Cone, Sphere, ये सब है, Sphere and Hemi-sphere। And CBSE class 10 में और ICSE class 10 में भी ये सारे चैप्टर हैं। हाँ, CBSE 10 में ये, अ, सब Combination of Solids एक साथ मिलकर के बना दिया है, बट I would prefer कि 10 वाले भी ये देखें पूरा, जिससे कि सारी चीज़ें याद रहे, Cylinder, Cone, Sphere, इन सब के किस तरीके से Surface Area and Volume निकाले जाते हैं, तो फिर बाकी चैप्टर करना भी बहुत ईजी हो जाएगा। सो, चलो स्टार्ट करते हो। स्टार्ट करने से पहले मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को अगर फॉलो नहीं करते हो तो फॉलो करो, उसमें भी एजुकेशनल अपडेट्स मैं बीच-बीच में अपलोड करती रहती हूँ। And visit my website too. Website का लिंक यहाँ दिया हुआ है, इसमें स्टडी मटेरियल तुम लोगों को काफ़ी सारे मिल जाएंगे, जैसे कि चैप्टर वाइज क्विज होंगे या फिर सैम्पल पेपर्स एंड ऑल। तो जाओ एंड चेकआउट। सो Cylinder के लिए हम एक और नाम यूज़ करते हैं, that is right circular cylinder। तो उसे कंफ्यूज मत होना, दोनों मतलब एक ही है, Cylinder बोलो या राइट सर्कुलर Cylinder बोलो। आज हम जो करने वाले हैं Cylinder में भी, वो करने वाले हैं हम Solid cylinder। दो तरीके के Cylinder होते हैं, एक होते हैं सॉलिड और एक होता है Hollow। Hollow cylinder for example हमने एक पाइप ले लिया, पाइप जो है वो सिलेंड्रिकल शेप है बट अंदर से पूरा खाली रहता है, तो that will be a Hollow cylinder, ठीक है। या फिर जो तुम्हारे, अ, डॉट पेन्स की जो रिफिल होती है, अगर वो रिफिल पूरी खाली रहे तो पूरी खाली रहेगी तो वो Hollow cylinder का ही बन जाता है, बट अगर उसके अंदर में इंक भरी हुई है तो वो कैसा Cylinder होगा, Solid cylinder, ठीक है। हम लोग दो अलग-अलग वीडियोस में इसके बारे में पढ़ेंगे। आज हम Solid cylinder करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में Hollow cylinder के बारे में। सो, इस तरीके से Solid cylinder, जैसे एक और एग्जांपल है रोड रोलर। तो ये सारी चीज़ें जहाँ पूरी तरीके से अंदर कुछ मटेरियल भरा हुआ है और पूरी तरीके से पैक्ड है, तो that will be Solid cylinder। तो ये रहा Cylinder का शेप। Cylinder इस तरीके का होता है। हम इसको कोई भी रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर को भी तुम फोल्ड करोगे तो बिल्कुल Cylinder का शेप ही बनेगा। सो, ये सिलेंड्रिकल जो, अ, वेसल है या एक Cylinder है, इसमें नीचे की तरफ भी एक सर्कल है और ऊपर की तरफ भी एक सर्कल है। तो ये सर्कल जो है जो नीचे की तरफ होता है उसको हम बोलते हैं बेस ऑफ द Cylinder, ठीक है। इस बेस के लिए अगर हमको ये दो फॉर्मूला चाहिए तो सी एरिया ऑफ द बेस, तो एरिया ऑफ द बेस यहाँ लिखा है पाई आर स्क्वायर। ये सर्कल का एरिया है because ये भी बे-, बेस भी तो सर्कल ही है, तो एक फॉर्मूला हमारा पाई आर स्क्वायर हो गया। दूसरा है perimeter of the base. Again perimeter of the base मतलब पेरीमीटर ऑफ द सर्कल या सरकमफरेंस ऑफ द सर्कल जो हम बोलते हैं, that is 2 pi r units लगा दिया हमने, ठीक है। ये दो तो फॉर्मूला हमने पहले भी किया है, सर्कल वाले में वही है। अब आगे, आगे आते हैं Cylinder वाले पार्ट में। तो देखो पहला है, नेक्स्ट वन है, ये नंबर 3 है। ओके, सो नंबर 3 जो है, ये 3, ये 4 एंड ये 5।
नंबर थ्री में volume of cylinder. वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? वॉल्यूम को हम कैपेसिटी भी बोल सकते हैं, यानी कोई समझ लो ये एक ग्लास है, सिलेंड्रिकल ग्लास है, तो इसमें कितना तुम लिक्विड भर सकते हो। समझ लो तुमको इसको पूरा वाटर से भरना है इस ग्लास को, तो कितना वाटर इसके अंदर आ सकता है, इसकी कैपेसिटी कितनी है, तो वो होता है वॉल्यूम। तो अगर तुम्हारे पास कभी ऐसा क्वेश्चन आए कि इस वेसल में हमको वाटर भरना है, कितना वाटर आ सकता है, तो अंदर एक एक पार्ट पूरा भरना है, that means हमको चाहिए volume. So volume of cylinder का फॉर्मूला क्या है? volume of cylinder का फॉर्मूला है pi r square h, and हमने लगाया है क्यूबिक यूनिट्स, because her volume का जो यूनिट होता है वो क्यूबिक यूनिट्स होता है और एरिया का यूनिट स्क्वायर यूनिट्स होता है। तो ये फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर एच। तुम लोगों को सब उतारना है, ये सारे फॉर्मूलाज एक शीट में रखोगे। नेक्स्ट है curved surface area. Curved surface area क्या होता है? ये जो पार्ट, जो सिलेंड्रिकल पार्ट जो घुमा हुआ है, that is जो कर्व्ड है, उसको बोलते हैं कर्व्ड Surface Area. इसका मतलब हम इसके अंदर में क्या पार्ट नहीं ले रहे हैं, हम नीचे वाला सर्कल नहीं लेंगे, ऊपर वाला सर्कल नहीं लेंगे, सिर्फ कर्व्ड वाला पार्ट जो है वो पूरा होगा कर्व्ड Surface Area. जैसे मैं इसको एक एग्जांपल से बताती हूँ। फॉर एग्जांपल ये शीट ऑफ पेपर है, ये रेक्टेंगुलर शीट है, इसी से बना सकते हैं अपने Cylinder. मैंने इसको फोल्ड किया, ये सिलेंड्रिकल शेप हो गया। अभी अगर मुझे इसको ये पार्ट पूरा जो पेपर वाला पार्ट दिख रहा है, ये पूरा इसका कर्व्ड Surface Area है। मतलब अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि इसके कर्व्ड Surface Area में पेंटिंग करनी है, ब्लैक कलर करना है, तो बताओ कितना एरिया है, तो कर्व्ड Surface Area यही पूरा पेपर वाला पार्ट होगा, ऊपर का सर्कल नहीं है, नीचे का सर्कल नहीं है, right. So curved surface area का फॉर्मूला है two pi r h. Two pi r is perimeter, circle है और हाइट तक है, इसीलिए इसका formula two pi r h. Next है टोटल Surface Area. अब टोटल सरफेस में कर्व्ड वाला पोर्शन आएगा प्लस ऊपर का एक सर्कल, नीचे का एक सर्कल। तो देखो टू पाई आर एच आया कर्व्ड Surface Area, ऊपर का सर्कल पाई आर स्क्वायर, नीचे का पाई आर स्क्वायर मिलके हुआ टू पाई आर स्क्वायर. तो ये रहा उसका फॉर्मूला, और सारे एरिया में हम आगे स्क्वायर यूनिट्स लगाते हैं, लेकिन आप इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर सकते हो। टू पाई आर कॉमन जा रहा है, so two pi r h plus r, this is the formula of total surface area. ये सारा हम किसका कर रहे हैं? Of solid cylinder. तो ये सारे फॉर्मूलाज लिख लो, मैं अभी पॉज कर देती हूँ, यहीं पॉज कर दो वीडियो, ये सारे लिख लो, काम आएंगे। बट यही सारे फॉर्मूलाज जितने भी हैं ये मैं अपने वेबसाइट में भी अपलोड कर रही हूँ, तुम लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करके कोई भी अपने जहाँ पे भी स्टडी करते हो वहाँ सामने सॉफ्ट बोर्ड पे सारे फॉर्मूलाज लगा के रखो, बार बार दिखता रहेगा तो फॉर्मूलाज बहुत जल्दी याद हो जाएंगे, ठीक है। सो लिंक प्रोवाइडेड है डिस्क्रिप्शन में, देख लेना, अगर डाउनलोड करना हो तो कर सकते हो। चलो अब स्टार्ट करते हैं इनके सम्स, इस फॉर्मूलाज को लेकर के हम सम्स कैसे करेंगे।
तो चलो करते हैं अपना first sum. Now first sum में लिखा हुआ है the diameter of a cylinder is 7 centimetre and height is 16 centimetre. Find lateral surface area, total surface area, volume of cylinder. तो ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है जिससे कि हम सारे फॉर्मूलाज कैसे यूज़ करते हैं वो सीख पाएंगे इस सम से। तो ये मैंने यहाँ डायग्राम बनाया है। ये mensuration में डायग्राम जिस चीज़ के हो सके ज़रूर बनाओ, इसे तुमको सम करने में बहुत ईजी होगा। तो यहाँ हमने डायग्राम बनाया cylinder का, ये रहा हाइट, हाइट is 16 centimetre, ये रहा पूरा डायमीटर, डायमीटर इज 7 सेंटीमीटर। अब हमको निकालना है लेटरल Surface Area. लेटरल क्या हुआ, जो मैंने कर्व्ड Surface Area बोला था उसी को लेटरल Surface Area भी बोलते हैं। सो लेटरल Surface Area चाहिए तो सबसे पहले क्या क्या है वो हम लिख देते हैं। तो हम लिख देते हैं ओके हाइट, साथ में तुम सिंबल भी लिख सकते हो H. So height of cylinder वो है 16 centimetre. Okay, then diameter that is D आप बोल सकते हैं अपने। सो डायमीटर ऑफ cylinder कितना है, 7 सेंटीमीटर। बट हमको जो फॉर्मूलाज है उसमें रेडियस चाहिए। So radius which is R, so radius of cylinder कितना होगा, डायमीटर का आधा, सो 7 अपॉन टू, 3.5 सेंटीमीटर। तुम चाहो तो सेवन बाई टू करके भी सॉल्व कर सकते हो, बल्कि जल्दी सॉल्व होगा। ओके, अब हमको पहला चाहिए। सो नंबर 1 बोल रहा है लेटरल Surface Area या फिर अपने उसको कर्व्ड Surface Area भी बोल सकते हैं। सो लेटरल Surface Area, तो इसका फॉर्मूला क्या है, 2 पाई आर एच। ओके, 2 पाई आर एच दिया हुआ है, सो हम इसकी बस वैल्यू डालें। सो 2 इंटू, अभी ये पाई क्या है, पाई की देखो दो वैल्यू होती है, एक होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन, एक होती है थ्री पॉइंट वन फोर। तुम अपने सम में देखो क्या लिखा हुआ है, देखो इस सम में कुछ नहीं लिखा हुआ पाई की क्या वैल्यू देनी है, तो ऐसे केस में हम पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन दे सकते हैं। ठीक है, जहाँ पे लिखा हो पॉइंट में रखो, वहीं पॉइंट में रखना चाहिए। So twenty two by seven into R जो है, देखो अब मैं थ्री पॉइंट फाइव की जगह सेवन बाई टू लेती हूँ तो काटना ईजी हो जाता है, एंड हाइट इज 16, बस हो गया। ये सारा चीज़ स्क्वायर सेंटीमीटर में होगा। अब काटते हैं seven seven two two, that's it, और twenty two into sixteen, so three fifty two square centimetre. ये हमारा पहला आंसर आया। दूसरा बोल रहा है इसका टोटल Surface Area निकालो। So total surface area that is क्या होता है, 2 पाई आर एच प्लस आर, ये मैं कॉमन लेने वाला बोल रही हूँ, अदरवाइज क्या था 2 pi R H plus pi R square, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो। ठीक है, सो अब हम इसको कैसे करेंगे, सो 2 पाई twenty two by seven, R again मैंने सेवन बाई टू लिया, और height plus radius that is 16 plus seven by two, सेवन सेवन टू टू कटा और ये ट्वेंटी टू मल्टीप्लाइड बाई ये हमको एलसीएम लेके करना है। So twenty two into thirty nine by two, that is eleven into thirty nine आया, आया मेरा answer four twenty nine square centimetre आया है। हाँ राइट, फोर ट्वेंटी नाइन। अब लास्ट पार्ट आता है दैट इज़ वॉल्यूम। तो मैं यहीं पे कर देती हूँ, थोड़ी सी जगह मैं यहाँ पे लगा देती हूँ इसको। Number three volume. Now volume का फॉर्मूला क्या है? वॉल्यूम का फॉर्मूला है pi r square h. So twenty two by seven pi r अपना क्या था वही लेते हैं, seven by two, seven by two, seven by two दो बार आर स्क्वायर है इसलिए, और एच सिक्सटीन। ठीक है, मैं यहाँ पे लगा देती हूँ, कन्फ्यूजन नहीं होगा। नाउ सेवन सेवन कट हुआ टू से, ये टू एट जार जा रहा है, ये टू फोर जार जा रहा है, दैट्स इट। तो हमारे पास ऊपर में बचा है twenty two into seven into four, that is twenty two into twenty eight. बस अब अपने को इसको मल्टीप्लाई करना है, तो वो अपने रफ में कर लेते हैं। ट्वेंटी टू इंटू ट्वेंटी एट आ रहा है सिक्स वन सिक्स, सिक्स वन सिक्स। और ये क्या है? ये वॉल्यूम है, तो वॉल्यूम स्क्वायर यूनिट्स नहीं क्यूबिक यूनिट्स होता है। यहाँ सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर क्यूब लगा करके अपने इसका आंसर रख देंगे, सिक्स वन सिक्स क्यूबिक सेंटीमीटर। तो ये रहे अपने तीन आंसर्स। सो अपना सेकेंड सम है, A cylindrical roller two point five meter in length, one point seven five meter in radius, when rolled on a road was found to cover an area of fifty five hundred square meter. How many revolution did it make? Now road roller है, रोड रोलर है मतलब एक सिलेंड्रिकल शेप का है, बट इस तरीके से हमने उसको हॉरिजॉन्टली लिटा दिया उस Cylinder को, तो यही है वो रोड रोलर। ओके, दूसरी चीज़ रोड रोलर का बोल रहा है कि ये रहा लेंथ, सो ये रहा टू पॉइंट फाइव मीटर लेंथ, ये रहा one point seven five metre radius है। अब उसको रोलर को जब हम घुमाते हैं सो वो कितना एरिया कवर कर रहा है, फिफ्टी फाइव हंड्रेड का। तो अब एग्जैक्टली ये जो रोलर है ये जब घुमाएंगे तो अब इमेजिन करना है हमको, जब ये एक बार पूरा घूमेगा, मतलब जब वन रेवोल्यूशन करेगा तो एग्जैक्टली क्या घूम रहा है ये। सो देखो ये वाला पार्ट समझ लो यहाँ है नीचे, अब इसको घुमाना चालू करते हैं तो ये जब वन रेवोल्यूशन करेगा तो ये अपना पूरा का पूरा लैटरल Surface Area घूम करके वापस आ जाएगा। इसका मतलब अपने को एक और फॉर्मूला बन गया जो तुम अपनी फॉर्मूला वाली लिस्ट में भी लिख सकते हो, and that is one revolution is equal to lateral surface area.
ठीक है, ये हमको एक अपना और फॉर्मूला मिल गया। बट ये वन, अ, रेवोल्यूशन किसका है? सो ये वन रेवोल्यूशन है बाई cylinder. कोई भी cylinder अगर इस तरीके से घूम रहा है, सो वन रेवोल्यूशन कर रहा है, मतलब वो अपना एक लेटरल Surface Area जैसे जा रहा है। और उसने इस तरीके से कितना एरिया कवर कर लिया, 5500। हमको पता करना है उसने कितने रेवोल्यूशन किए। तो चलो सबसे पहले क्या-क्या चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। तो हमारे पास एक तो हाइट दिया हुआ है, so height of road roller that is H, ये दिया हुआ है 2.5 मीटर, और रेडियस, सो रेडियस आर दिया हुआ है 1.75 मीटर। अगेन अगर अपने इसको फ्रैक्शन में रख लें तो अपना कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा। अपने को mensuration में कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट करना है क्योंकि थोड़े लंबे लंबे सम होते हैं। इसको और छोटा कर लेते हैं लोएस्ट टर्म में। सो फाइव बाई टू मीटर रखेंगे अपने अब हाइट, और रेडियस 1.75 की जगह पॉइंट हटा के 100, सेवन बाई फोर मीटर अपने रेडियस रखेंगे। ठीक है, अब हमको पता करना है एरिया कितना कवर करता है, ये भी देख लेते हैं। चलो एरिया कवर्ड जो है, जो जो पहले इन्फॉर्मेशन है वो हम सारा लिख देते हैं, वो है 5500 स्क्वायर मीटर। सो अपने सारा, हाँ 5500 है। ये सारा लिखने का एक और ज़रूरी इसलिए है कि अपने सारे यूनिट्स चेक कर पाते हैं। अच्छा ये मीटर है, मीटर है, स्क्वायर मीटर है, मतलब अपने को कुछ चेंज नहीं करना। कोई एक सेंटीमीटर में आ जाए तो चेंज भी करना पड़ता है। अब सारी सारी चीज़ें आ गई, हमको रेवोल्यूशंस निकालने हैं, तो पहले देखते हैं एक रेवोल्यूशन में कितना एरिया गया। सो हम लिखते हैं area covered in one revolution. तो अभी अपने को पता है, अपने तो ये सब में बिल्कुल शुरू में लिख दिए हैं कि area covered in one revolution is equal to lateral surface area, मतलब कि two pi R H. Two pi R H फटाफट निकाल लेते हैं। देखो कुछ भी नहीं दिया था तो मैंने ट्वेंटी टू बाई सेवन लिया पाई की वैल्यू। रेडियस अपना सेवन बाई फोर है, आर और एच है फाइव बाई टू, ये स्क्वायर मीटर है सारा। सो सेवन सेवन टू टू कटा। अच्छा, तो अपने पास अब ऊपर बच रहा है 55 और नीचे बच रहा है 2, तो हम इसको अब पॉइंट में छोड़ सकते हैं। 27.5 स्क्वायर मीटर। पॉइंट में क्यों छोड़ा? पॉइंट में इसलिए छोड़ा क्योंकि क्वेश्चन सारे पॉइंट में है, तो आंसर भी तुम पॉइंट में छोड़ सकते हो। बट अभी अपना आंसर एक्चुअली आया नहीं है, तो तुम चाहो तो इसे 55/2 ही यूज़ करो, क्योंकि अभी अपने को आगे यूज़ करना है, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन निकालना है। सो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन क्या है, हम यूनिटरी मेथड से निकाल सकते हैं। एक रेवोल्यूशन करने में इतना लगा रहा है, इतना एरिया कवर कर रहा है, तो इतना एरिया कितने रेवोल्यूशन में कवर करेगा? या फिर एक शॉर्ट फॉर्म में बोलो इसको ऐसे, हम लोग, अ, यूनिटरी मेथड में क्या करते हैं, जो निकालना होता है उसको राइट साइड रखते हैं। तो हम बोलेंगे 27.5 स्क्वायर मीटर एरिया कवर करने में एक रेवोल्यूशन लगता है, So one square metre cover करने में one by twenty seven point five लगेगा, तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड कवर करने में कितना लगेगा, one upon twenty seven point five into fifty five hundred. ठीक है, एक तरीका ये है, पर ये अपने मन में भी कैलकुलेशन कर सकते हो, अपने चाहे तो सिर्फ एक फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, यही चीज़ आएगा उसमें। उसमें अपने सिंपली एक फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो ये भी तुम अपने फॉर्मूला वाले में ऐड कर दो, that is number of revolution, number of revolution is equal to total area, जितना भी टोटल एरिया कवर्ड है वो ऊपर रखो, divided by area covered in one revolution. ये एक छोटा सा फॉर्मूला ही याद रखोगे तो हमको वो यूनिटरी मेथड करने का टाइम बच जाएगा। ठीक है, तो टोटल एरिया क्या है फिफ्टी फाइव हंड्रेड और area covered in one revolution क्या है twenty seven point five, but again हमको कैलकुलेशन करना है तो हम फिफ्टी फाइव बाई टू लेते हैं। So divided by fifty five by two, that is into two ऊपर गया, फिफ्टी फाइव नीचे है, काटो इसको। सो हमारा आंसर टू हंड्रेड आ रहा है, मतलब टू हंड्रेड रेवोल्यूशंस होंगे। ठीक है, सो देखो हमको बीच बीच में और नए नए फॉर्मूलाज भी मिलते जा रहे हैं जो तुम लोग आराम से ऐड कर सकते हो, या फिर मैंने जैसे बोला कि मेरे पास पूरी लिस्ट है वो डाउनलोड भी कर सकते हो, उसमें सारी चीज़ें हैं। चलो अपना थर्ड सम देखते हैं क्या है। सो थर्ड सम में लिखा हुआ है area of the curved surface of a cylinder is forty four hundred square centimetre and the circumference of its base is hundred and ten centimetre. Find the height of the cylinder, the volume of the cylinder. इसमें हमको रेडियस नहीं दिया, हाइट नहीं दिया, ठीक है, हाइट तो पूछ ही रहा है और वॉल्यूम पूछ रहा है। और क्या चीज़ें दी हुई है, curved surface of a cylinder दिया है एंड सर्कमफरेंस ऑफ बेस। क्या क्या दिया है, कर्व्ड Surface Area. सो इस बार हमको कर्व्ड Surface Area दिया हुआ है, that is forty four hundred square centimetre, and दूसरा दिया हुआ है सर्कमफरेंस, सर्कमफरेंस ऑफ बेस, ये कितना दिया हुआ है, सर्कमफरेंस ऑफ बेस दिया है अपने को hundred and ten, hundred and ten centimetre. और हमको हाइट और वॉल्यूम निकालना है। देखो वॉल्यूम तो आ जाएगा, एक बार हाइट और रेडियस पता चल जाए तो सब कुछ निकाल सकते हैं। तो आपको वो एच और आर इन्हीं से निकालना है, तो इनके फॉर्मूलाज हम देखते हैं क्या क्या है। तो हम पहला वाला उठाते हैं, इसमें लिखा हुआ है two pi R H, curve surface area तो ये होता है, टू पाई आर एच की वैल्यू दी हुई है फोर्टी फोर हंड्रेड, ठीक है, इतना दिया हुआ है। और circumference of base, circumference of base क्या हम यहाँ पे भी लिख सकते हैं, सी सर्कमफरेंस ऑफ बेस यानी कि टू पाई आर ना, सर्कमफरेंस ऑफ बेस तो सर्कल ही है, सर्कल का सर्कमफरेंस टू पाई आर है, तो टू पाई आर दिया हुआ है हंड्रेड एंड टेन। तो अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे देखो ये two pi R into H ही तो है, तो टू पाई आर की जगह हम इसकी वैल्यू डाल दें hundred and ten into H is equal to forty four hundred. तो अब हमारी एच की वैल्यू आ गई, that is forty four hundred divided by hundred and ten, so 40। सो चलो हाइट हैज़ कम, तो ये हमारा पहला पार्ट तो आ गया, that was to calculate height of the cylinder, ठीक है, वो आ गया। Now next part was find out the volume. अब वॉल्यूम के लिए अपने को, सो अपने इसमें टू पाई आर एच जो अपने को वैल्यू दी हुई है, two pi R H is equal to 4400, इसको अपने वापस से यूज़ करते हैं। इस बार अपने ये टू पाई आर की वैल्यू नहीं डालेंगे 110, क्योंकि अपने को ये आर की वैल्यू चाहिए। अपने जो जो वैल्यू पता है वो लिख देते हैं। तो अच्छा, 2 की जगह 2, पाई की जगह कुछ नहीं दिया इसलिए twenty two by seven, R हमें नहीं पता और एच अभी अभी पता चला 40 is equal to forty four, sorry 4400। Okay, अब इससे आर की वैल्यू अपनी आ जाएगी। सो आर की वैल्यू क्या आई, आर इज इक्वल टू सारी चीज़ों को उधर भेज देते हैं अपने, 4400 इंटू सेवन ऊपर, टू ट्वेंटी टू एंड 40 नीचे आ गया, काटे 0 0। सो हमारा आंसर आ रहा है 35 ऊपर है नीचे 2 है, तो 35 बाई 2 सेंटीमीटर रेडियस है। हम पॉइंट में भी रख सकते हैं बट हमको रेडियस पूछा नहीं है और रेडियस अभी फ्रैक्शन में यूज आ जाएगा। अब हमको नंबर 2 that is, uh, volume चाहिए। सो वॉल्यूम का formula pi R square H cubic units होता है। अब तो आराम से आ जाएगा, twenty two by seven into R ये रहा, तो देखो ऐसे ही लिखते हैं, थर्टी फाइव बाई टू दो बार है एंड एच अपना अभी भी आया 40, दैट्स इट। अब सब काट देते हैं, सेवन फाइव ज़ार टू, ये ट्वेंटी और ये टेन, दैट्स इट। नीचे अब कुछ नहीं रहा, ऊपर क्या क्या अपने पास में 22 है, 35 है एंड 50 है। तो इसको एक एक करके मल्टीप्लाई करोगे, मैंने ये कल करके रखा है, तो इसकी वैल्यू जो है वो 38500 और क्यूबिक सेंटीमीटर आएगी। सो अपना फोर्थ सम करते हैं। नाउ फोर्थ सम में लिखा हुआ है a rectangular sheet of tin foil of size 30 by 18, 30 centimetre by 18 centimetre can be rolled to form a cylinder in two ways, along length and along breadth. Find the ratio of volumes of the two cylinders thus formed. So एक टिन की फॉइल है, मतलब वही रेक्टेंगल है और वो 30 बाई 18 का है। वो अब उसको दो तरीके से हम फोल्ड कर सकते हैं, लेंथ वाइज भी और ब्रेथ वाइज भी, तो वॉल्यूम दोनों का अलग-अलग आएगा, ठीक है, सेम वॉल्यूम नहीं रहेगा। अब वो कैसे, देखो यहाँ पे, अ, जैसे मैंने एक बना के देखा है, ऐसे ही ये थ-, अ, हम लोग एक शीट लेते हैं इस तरीके से, 30 बाई 18 का है। अब हम इसको लेंथ वाइज फोल्ड करें तो लेंथ वाइज कैसे फोल्ड करेंगे, ये लेंथ है तो अगर अपने इसको लेंथ वाइज इस तरीके से फोल्ड करते हैं, सो नाउ इसी फोल्ड करने के बाद में ये लेंथ वाइज मैंने फोल्ड किया। सो फोल्ड करने के बाद हम क्या देख रहे हैं, इसका जो हाइट है ये 18 हो गया, राइट, और ये जो पार्ट जो था बेस का पूरा सरकमफरेंस, ये सरकमफरेंस हमारा बन गया 30, ठीक है, ये लेंथ वाइज हुआ है। तो मैं एक बार इसको लिख दूं और फिर इसी तरीके से अगर हम ब्रेथ वाइज, मतलब ये पार्ट, तो अगर हम इसको ये पार्ट इस तरीके से फोल्ड करें तो अब हम क्या देखेंगे, इसका जो हाइट है देखो ये बन गया 30 और जो ऊपर है सरकमफरेंस ये हो गया 18। तो ये ध्यान रखना है अलोंग लेंथ क्या होने वाला है और अलोंग ब्रेथ क्या होने वाला है। तो हम यहाँ पे देखते हैं, सी अलोंग लेंथ, तो जो फोल्ड, जो पेपर था वो अलोंग लेंथ अगर हम उसका इस Cylinder को बनाते हैं तो हमने देखा क्या हो गया, जो हाइट था वो 18 था और ये जो था टू पाई आर पूरा, दिस वाज 30 सेंटीमीटर, यही चेंज हुआ था अपना। सो अपने लिख देते हैं अलोंग लेंथ क्या था, हाइट यानी एच जो है Cylinder का दैट इज़ 18 सेंटीमीटर और, uh, circumference of base, circumference of base मतलब सर्कल का circumference that is 2 pi R, ये 30 सेंटीमीटर था, ठीक है। और अलोंग ब्रेथ भी देख लो, तो मैं थोड़ी जगह छोड़ देती हूँ, यहाँ करते हैं। अलोंग ब्रेथ अगर फोल्ड करें तब हम देखते हैं कि जो हाइट है वो इस बार 30 सेंटीमीटर हो जाती है और जो सरकमफरेंस है that is 2 pi are है, पूरा लिखना मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, 2 पाई आर जो है ये 18 सेंटीमीटर हो जाता है। इतनी चीज़ें हमको दी हुई है, लेकिन हमको निकालना क्या है, दोनों के वॉल्यूम का रेशियो, यानी पाई आर स्क्वायर एच इसका और इसका पाई आर स्क्वायर एच, इसका रेशियो निकालना है। वो कैसे निकालेंगे? सो हम ऐसा करते हैं, सबसे पहले तो हम इसके, क्योंकि इसकी हाइट अलग है, रेडियस अलग है, तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलो मैं इसका height capital H is 18 and capital R ऐसा है, और इसका स्मॉल are और स्मॉल एच। अभी पाई आर स्क्वायर एच मतलब हमको रेशियो ऑफ वॉल्यूम चाहिए, यानी फॉर्मूला वाइज देखना हो तो हमको क्या करना है, पाई पहले वाले का pi r square h is to pi r square h चाहिए, राइट। दोनों के वॉल्यूम का रेशियो चाहिए और दोनों के वॉल्यूम में रेडियस हाइट अलग-अलग है, इसलिए मैंने आर और एच अलग-अलग लिया। अब इनका जब हमको निकालना है तो देखो पाई और पाई तो ऐसे ही कट रहा है, क्यों कट रहा है, because ये रेशियो और कोई नहीं, डिवाइड का साइन ही होता है। इतना तो हमारा कट गया। अब बाकी की चीज़ें हमको लिखनी पड़ेगी। एच तो हमारे पास है बट ये आर नहीं है, तो हम सबसे पहले रेडियस की वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। तो यहाँ से निकाले रेडियस दैट इज़ आर, ये हो गया थर्टी अपॉन टू पाई। और मैं अब चाहूँ तो ये पाई की वैल्यू रख दे सकती हूँ, मुझे पता है ट्वेंटी टू बाई सेवन है, बट मैं अभी नहीं रखती हूँ, बाद में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो रखेंगे, क्या पता यहाँ कट ही जाए पाई, इसलिए तो सबको थोड़ा फास्ट करने के लिए। अब यहाँ पे भी निकालते हैं, तो यहाँ देखो two pi r is equal to eighteen है, तो आर क्या हुआ, आर हुआ eighteen upon two pi centimetre, centimetre. अब हमारे पास पता है, अब हम इसकी वैल्यू डालें, आर स्क्वायर मतलब thirty upon two pi into, दो बार लिखना है इसको, into h, h was eighteen, चलो इस टू यहाँ पे आर का square that is eighteen upon two pi Eighteen upon two pi into h, इसका एच है थर्टी। अब ये इस टू है, इस टू मतलब हम डिवाइड करना है, डिवाइड ऐसे भी कर सकते हैं, numerator numerator and denominator denominator को। टू पाई से ये टू पाई कटा, ये टू पाई से ये टू पाई, इसीलिए मैंने पाई की वैल्यू नहीं डाली। एक थर्टी है, यहाँ पे भी एक थर्टी है ऊपर, एक एटीन ऊपर है, यहाँ पे भी एक एटीन है। अब क्या बचता है, यहाँ पूरे में ऊपर एक थर्टीन थर्टी बच रहा है और यहाँ पूरे में एटीन बच रहा है। ये दोनों और कट सकते हैं, सिक्स से जाते हैं, सिक्स थ्री ज़ार सिक्स फाइव ज़ार। तो हमारा रेशियो क्या आया, हमारा रेशियो फाइव इस टू थ्री आया है, ठीक है। सो अपना जो नेक्स्ट सम है ये भी पहले वाले सम जैसा ही है, पर थोड़ा सा उससे एडवांस लेवल का है, क्योंकि ये भी रेशियो वाला ही है। सो यहाँ क्वेश्चन है, the ratio between the curve surface area and the total surface area of a right circular cylinder is one is to two. Now find the volume of the cylinder if its total surface area is 616 square centimeter. तो हमको टोटल Surface Area इसका दिया हुआ है और रेशियो दिया हुआ है कर्व Surface Area और टोटल Surface Area का वन इस टू टू। हमको volume pi r square h ये पता करना है, ठीक है। सो हमको और रेडियस और हाइट कुछ नहीं दिया, तो हम सबसे पहले वही लेट कर देते हैं। सो हम बोलते हैं let the radius and height of cylinder be r centimeter and h centimeter respectively. चलो एक पार्ट हुआ। अब देयरफॉर uh, यहाँ पे जो दिया हुआ है, therefore according to the problem यहाँ पे बोल रहा है कर्व्ड Surface Area और टोटल Surface Area का रेशियो, यानी two pi r h upon two pi r h plus two pi r square का रेशियो वन बाई टू है, इतना दिया हुआ है। इससे हम कितनी चीज़ें निकाल सकते हैं देखते हैं। So two pi r h upon इसको कॉमन ले लें तो two pi r common h plus r is equal to one by two, two pi r two pi r कटा तो h upon h plus r is equal to one by two. So cross multiply करते हैं, two h is equal to h plus r और इस साइड लेके आओ तो हमारा आ रहा है h is equal to r, मतलब हाइट और रेडियस इक्वल ही है तो एच की जगह आर या आर की जगह एच लिख सकते हो। ये अब हमको चाहिए वॉल्यूम, और हमारे पास एक और इन्फॉर्मेशन था, that is total surface area is six one six. So total surface area is six one six मतलब हमको पता है ऑलरेडी कि two pi r h plus r ये तो सिक्स वन सिक्स है। सो इससे देखो हम निकाल सकते हैं टू पाई आर रहने दें या पाई का चलो वैल्यू डाल दो। So two twenty two by seven, r की जगह आर रहने दो और एच और आर इक्वल है तो मैं एच की जगह आर रख देती हूँ, तो आर प्लस आर कितना हुआ two r is equal to six one six. So ये तो कुछ कट नहीं रहा, forty four r upon seven into two r is equal to six one six. So R square is equal to, सबको उधर रख देते हैं, six one six into seven upon two into forty four, और ये अब कट रहा है, ये इलेवन से जाएगा फिफ्टी सिक्स, फिर फोर से जा रहा है फोर्टीन, टू सेवन जा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन आ रहा है, तो हमारी आर की वैल्यू तो आ गई, R is equal to seven आ गया, ठीक है। और आर सेवन है तो एच भी सेवन है, इतनी चीज़ तो पता चल गई अपने को। अब अपने को चाहिए वॉल्यूम, तो उसके लिए मैं ऊपर वाला पार्ट थोड़ा सा इरेज कर देती हूँ। So R is equal to seven आया अपना, तो हम लिखेंगे R is equal to seven है, देयरफॉर एच भी सेवन है, because H और आर इक्वल है। सो, अब हम वॉल्यूम निकालते हैं, अब तो बहुत ईजी है। वॉल्यूम होता है pi R square H, that is twenty two by seven into seven into seven into seven, और ये क्या क्यूबिक सेंटीमीटर में चल रहा था, तो centimetre cube, seven seven cut हुआ, और अपने को मल्टीप्लाई करना है twenty two into forty nine से, तो let's see क्या होता है। सो, हमारा आंसर आ रहा है one zero seven eight cubic centimetre, ठीक है। Now this is most important sum, तो चलो इसको देखते हैं ये कैसे करते हैं। लिखा है water flows out through a circular pipe whose internal diameter is two centimetre at the rate of six metre per second into a cylindrical tank. The water is collected in a cylindrical vessel radius of whose base is 60 centimeter. Find the rise in the level of water in 30 minutes. तो दो वेसल हैं, एक तो ये सर्कुलर पाइप है, यानी कि एक्चुअली ये Cylinder ही हो गया, तो इस पाइप के थ्रू पानी जाता है। इस पाइप का रेडियस दिया हुआ है, एक्चुअली डायमीटर दिया था टू, तो मैंने उसको डिवाइड बाई टू कर दिया, तो इसका रेडियस वन सेंटीमीटर है। और इसमें इसकी ये लेंथ जो है ये नहीं पता कितनी है, लेकिन ये पता है कि किस स्पीड से पानी अंदर फ्लो कर रहा है, सिक्स मीटर पर सेकेंड। तो हम ये मान लेते हैं एक सेकेंड में, समझ लो यहाँ तक अगर सिक्स मीटर हो, एक सेकेंड में सिक्स मीटर जाता है। तो हमको पूरी लेंथ तो नहीं मालूम पाइप की, लेकिन हाँ length of pipe for one second मालूम है। एक सेकेंड में कितनी लेंथ पाइप की कवर होती है, सिक्स मीटर। तो पूरी लेंथ तो नहीं मालूम, बट हाँ एक सेकंड की कितनी लेंथ है, सिक्स मीटर, इतना मालूम है हमको। और इससे पानी किस में गिराया जा रहा है, इस सिलेंड्रिकल वेसल के अंदर। ये सिलेंड्रिकल वेसल जो है इसका रेडियस सिक्सटी सेंटीमीटर है, ठीक है। और यहाँ पे बोल रहा है थर्टी मिनट्स तक पानी गिरता रहा गिरता रहा, तो कितना पानी भरेगा। समझ लो राइज इन वाटर लेवल, मतलब यहाँ से पानी अगर यहाँ तक आ गया हो तो हमको ये हाइट पता करनी है कि ये हाइट कितनी है, ठीक है। अब कैसे पता करें, तो सबसे पहले तो देखो ये जो पानी यहाँ पे भरा गया है ये पानी थर्टी मिनट्स में भरा गया है, ये पानी आया कहाँ से है, इधर से आया है। तो सबसे पहले अपने यही देखते हैं कि थर्टी मिनट्स में टोटल में वॉल्यूम कितना पानी भरा गया। यहाँ तो पूछ रहा है अपने को थर्टी मिनट्स में हाइट कितना बढ़ा, हम पता करते हैं थर्टी मिनट्स में टोटल पानी कितना आया। तो हम ये यहाँ से पता करेंगे। हम सबसे पहले बोलते हैं कि ओके रेडियस इतना है, अभी हमको अगर इसका वॉल्यूम निकालना हो तो हम नहीं निकाल सकते because हमको लेंथ नहीं मालूम, लेकिन एक सेकंड में कितना पानी गया वो तो बता सकते हो। एक सेकंड का लेंथ पता है सिक्स मीटर, तो हम ऐसे लिखते हैं कि ऐसे भी लिख सकते हो length of pipe for one second six metre, ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो कि, अ, length of water column flows in one second. तो एक सेकंड में कितना वाटर जाता है, सिक्स मीटर जाता है। हम इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लें एक तो, क्योंकि सबको सेंटीमीटर में है, तो इसको हम कर देते हैं सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर। अभी ठीक है। अभी वाटर एक सेकंड में इतना गया, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर देखते हैं कितना गया। So volume of water flows in one second is equal to pi r square h, मतलब twenty two by seven into R into R into H. H कितना है, एक सेकेंड का तो सिक्स हंड्रेड है, एक सेकेंड का सिक्स हंड्रेड, कुछ नहीं जा रहा। तो इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर एक सेकेंड में बार बार निकल रहा था। कितनी देर तक निकला, थर्टी मिनट्स तक। थर्टी मिनट्स मतलब कितने सेकेंड हो गए, thirty into sixty that is eighteen hundred second तक ऐसे ही पानी गिरता रहा। तो हम यहीं पे कर दें आगे कि volume of water in sixty, uh, sorry, eighteen hundred second में कितना पानी गया, तो एटीन हंड्रेड सेकेंड में पानी गया one three two double zero by seven तो था ही, इंटू एटीन हंड्रेड, इतना क्यूबिक सेंटीमीटर वाटर इसमें फिल हो चुका है। तो अब हमको पता है कि ये जो है इतना वॉल्यूम, ये जो यहाँ तक मैंने भर के दिखाया, ये पूरा वॉल्यूम यही है, ठीक है। अब हमको इसका वॉल्यूम पता है, ठीक है। अगर मैं इस पार्ट को हटा दूँ, यहाँ तक भरा है तो ये एक्चुअली तो Cylinder ही हो गया, एक Cylinder मान के चलो जिसकी हाइट यहाँ तक है, ठीक है। तो मुझे इसकी हाइट पता करनी है, ये volume of cylinder के फॉर्मूला से आ सकता है। तो हम आगे पार्ट करते हैं volume of cylinder. Volume of cylinder का फॉर्मूला क्या है, volume of cylinder का फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर एच, लेकिन इस बार हम ये वाला आर ले रहे हैं, बस इतना सा फ़र्क है। सो यानी कि, और हमको वॉल्यूम मालूम भी है, ये है, तो हम इन दोनों को इक्वेट भी कर सकते हैं। पाई आर स्क्वायर एच मतलब क्या हुआ, twenty two by seven into R is sixty, मतलब सिक्सटी इंटू सिक्सटी इंटू ये हाइट ही तो हमको पता करनी है, ओके। और ये भी वॉल्यूम वही है, ये भी वॉल्यूम वही है, तो दोनों को हम इक्वेट करते हैं और एच की वैल्यू लेके आते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, ये दोनों वॉल्यूम इक्वल है, यहाँ और यहाँ वाले वॉल्यूम इक्वल है। अब मुझे एच की वैल्यू चाहिए, तो तो थोड़ा बहुत यहाँ पे भी काट सकते हैं हम लोग इजी करने के लिए। देखो सेवन और सेवन इधर कट गया, ये दो ज़ीरो यहाँ से, ये दो ज़ीरो हट गए, ठीक है। अब बाकी का पार्ट बाद में करेंगे। तो h is equal to one three two double zero into eighteen divided by twenty two into six into six, और बस अब हमको काटना है। सिक्स थ्री ज़ार एटीन, थ्री टू ज़ार सिक्स, फिर दो से जा रहा है ये। सो हमारा आंसर आ गया थ्री हंड्रेड। तो हाइट कितनी बढ़ेगी उस Cylinder की? थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर। अब तुम चाहो तो इसको मीटर में भी दे सकते हो, because तुम्हारे क्वेश्चन में एक मीटर में था। थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर बड़ा है, थ्री मीटर भी लिख दो, तो जो भी रखो आंसर तुम्हारा राइट होगा। सो, चलो एक और सम करते हैं। यहाँ लिखा हुआ है how many cubic metres of earth must be dug out to sink a well twenty two point five metre deep and of diameter seven metre. Also find the cost of plastering the inner curved surface area at three per square metre. तो सबसे पहली चीज़ तो हाउ मेनी क्यूबिक मीटर, एक तो हिंट दे दिया, क्यूबिक मीटर मतलब वॉल्यूम निकालना है। अर्थ डग आउट, अर्थ मतलब सॉइल निकालनी है, तो हमको एक ज़मीन से बहुत सारी सॉइल अंदर से निकालनी है, गड्ढा कर देना है जिससे कि वहाँ पे वेल बन सके। तो कितनी सॉइल निकालें, तो हम पूरी सॉइल निकाल रहे हैं, इसका मतलब हमको वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। वॉल्यूम कितना आएगा, जितनी, जितना वॉल्यूम उस वेल का होगा उतना ही वॉल्यूम ऑफ अर्थ निकला होगा। और वॉल्यूम ऑफ अर्थ निकालने के लिए हमारे पास सब कुछ है, वेल का डेप्थ मतलब हाइट भी दिया हुआ है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और डायमीटर यानी रेडियस भी दिया हुआ है। तो हम सबसे पहला काम करते हैं इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं। सो वॉल्यूम के लिए हमको चाहिए हाइट ऑफ द वेल बोल सकते हो और रेडियस ऑफ द वेल भी बोल सकते हो। सो हमारे पास हाइट और रेडियस कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और सेवन मीटर। सो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और सेवन तो डायमीटर था तो उसका डिवाइडेड बाई टू कर दिया, थ्री पॉइंट फाइव मीटर या सेवन बाई टू लेकर रख सकते थे। सो देयरफॉर पहले एक पार्ट बता सकते हो ये चीज़ कि volume of earth dug out is equal to volume of well है, इसीलिए अपने volume of earth dug out के लिए, अ, पाई आर स्क्वायर एच यूज़ कर रहे हैं। सो इसकी वैल्यू हम रखें तो ये पाई की जगह हम लिखते हैं twenty two by seven into R का square that is seven by two लिख दे तो सेवन बाई टू का स्क्वायर इंटू एच। एच क्या है, एच इज़ ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव का हम यहाँ पॉइंट हटा सकते हैं, पॉइंट हटाया और ये टेन लग गया। अब काटे सेवन सेवन कट गया, टू ये इलेवन हुआ और ये कट रहा फाइव टू ज़ा टेन, ये फोर्टी फाइव बाई टू। तो हमारे पास में ऊपर बच रहा है seventy seven into forty five और नीचे बच रहा है टू टू ज़ा फोर, ठीक है, इतना बच रहा है। अब अपने इसको कैलकुलेट करके देखते हैं, तुम लोग भी कैलकुलेट करो, मैं भी देखती हूँ इसका आंसर कितना आता है। सो, मैंने इसको कैलकुलेट किया, हमारा आंसर आ रहा है eight six six point two five और ये वॉल्यूम है तो होगा क्यूबिक मीटर, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अभी एक और पार्ट पूछ रहा है, वो है cost of plastering the inner curved surface at rupees three per square metre. तो जो वेल का इनर कर्व्ड सरफेस है, बोल ही दिया इनर कर्व्ड सरफेस मतलब कर्व्ड Surface Area तो निकालना ही है, फिर उसको अपने को प्लास्टर करना है, उसका रेट है एक स्क्वायर मीटर का थ्री रुपीज़ है, तो टोटल आ जाएगा तो हम मल्टीप्लाई बाई थ्री कर देंगे। एक साथ भी कर सकते हो, कैसे करोगे देखो, हम लिख देते हैं cost of plastering inner surface या inner curved surface area at कितना रुपीज़ है, three rupees per square metre is equal to क्या होगा, rupees three into curved surface area that is two pi R H. So हम निकालते हैं इसको, रुपीज़ कितना हुआ ये three into two into pi का value twenty two by seven, R seven by two और एच अपना ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है, या फिर अभी अपने को काटना ही है तो ये वाला पार्ट जो अपने काटे थे ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव वाला फोर्टी फाइव बाई टू डायरेक्टली भी लिख सकते हो, या कैसे भी टू ट्वेंटी फाइव बाई टेन लिख दिया। ओके, अब काटते हैं अपने टू टू कटा सेवन सेवन कटा फाइव टू ज़ार, ये हुआ फोर्टी फाइव, ये भी टू कट रहा है इलेवन, तो नीचे इस बार कुछ नहीं बचा यानी पॉइंट में आंसर नहीं आने वाला। इलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री और फोर्टी फाइव, तो थर्टी थ्री और फोर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करके देखते हैं हमारा आंसर कितना आता है। ओके, सो हमारा आंसर आ रहा है one thousand four hundred and eighty five rupees will be the cost of plastering. So हमने cylinder का सॉलिड cylinder वाला पार्ट किया, उसके काफ़ी तरीके के सम्स मैंने बता दिए, तो आई होप तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैं नेक्स्ट वाले क्लास में Hollow cylinder के बारे में बताऊंगी और Hollow cylinder के भी कुछ सम्स हम लोग करेंगे। बट उससे पहले अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करते हुए ज़रूर जाना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना, उनको भी बढ़ने का मौका देना। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, पहली बार आए हो मेरे चैनल में, तो सब्सक्राइब करते हुए जाना और नीचे जो बेल आइकन है उस बेल को भी बजा देना, जिससे कि जब भी मैं नए वीडियोस बनाऊंगी तुम्हारे पास उसकी मैसेज, उसका मैसेज पहुंच जाएगा। ठीक है, so keep on practicing the sums, at least five sums a day. चलो बाय बाय, जय हिंद।